एनडीए को बहुमत मिल गया है और उस एनडीए में जो दो घटक दल हैं उनका सबसे महत्वपूर्ण रोल है, एक Nitish Kumar की JDU और दूसरी चंद्रबाबू नायडू की टीडीपी। Nitish Kumar का क्या रुख होगा, क्योंकि अभी जब वो पटना से दिल्ली पहुंचे हैं तो तेजस्वी यादव के साथ में थे, कुछ चर्चा भी हुई हुई है। विपक्ष की तरफ से कहा जा रहा है कि नीतीश जी ने तो इंडिया गठबंधन की नींव रखी थी, अगर वो साथ में आते हैं तो उसमें आश्चर्य नहीं होना चाहिए। केसी त्यागी जी हमारे साथ में है। त्यागी जी, इंडिया गठबंधन की नींव नीतीश जी ने रखी थी, इंडिया गठबंधन के नेता कह रहे हैं, तो ऐसे में नीतीश जी उधर भी जा सकते हैं, लगातार ये कहा जा रहा है।
नीतीश जी ने जिस इंडिया गठबंधन की नींव रखी थी, कांग्रेस पार्टी ने अपने फावड़े से उखाड़ के फेंक दिया उसको। वो नींव समाप्त हो चुकी है और हम दोबारा लौट करके वहाँ नहीं जाने वाले हैं। कोई रीजन नहीं है <coughs> कि हम बैक टू इंडी हों। हम लोग एनडीए का हिस्सा हैं। मोदी जी के साथ रह कर के हमने चुनाव लड़ा है। बिहार की जनता ने हमें मैसिव मैंडेट दिया है। हम एनडीए में हैं, एनडीए में बने रहेंगे।
लेकिन सर, चर्चा ये भी यहाँ तक भी हो रही है कि नीतीश जी को अगर प्रधानमंत्री पद का या डिप्टी पीएम का ऑफर मिल जाता है तब भी क्या नीतीश जी कायम रहेंगे एनडीए में?
जिस इंडी गठबंधन ने Nitish Kumar को कन्वीनर मानने से मना कर दिया था, वो कैसे प्रधानमंत्री स्वीकार करेगा? ये सब लुभावने सपने।
लेकिन सर, फिर भी चर्चाओं का जो है चर्चा होती रहती है। अगर ऐसे
मैं सिरे से खारिज करता हूँ, पुनः फिर खारिज करता हूँ, एनडीए में हैं, एनडीए में रहेंगे।
और सर, इस सब के बीच में जिस तरह से जो चर्चा ये चल रही है कि इंडी गठबंधन के इंडिया गठबंधन के तमाम नेता जो है बैठक भी आज भी कर रहे हैं, उनका भी कहना है कि अभी हमारी सारी संभावनाएं खुली हुई हैं, ऐसा नहीं है कि सरकार नहीं बन सकती। कल राहुल गांधी और खड़गे जी ने भी यही कहा था कि अभी गठबंधन के जो है दलों से विचार करेंगे। लगता है कि उधर भी खेला कहीं हो सकता है।
उनके खेला का ठेला हो चुका है, कोई गठबंधन उनके साथ अब बनेगा नहीं। उन्होंने एनडीए को अपने आप अपने आप ही सत्ता सौंपी है, अपनी गलत नीति और हठधर्मिता के कारण।
और क्या ऐसा भी हो सकता है कि एनडीए के जो पुराने सहयोगी दल रहे हैं, जो अलग हो गए थे, उनसे भी संपर्क किया?
अभी सरकार बनने दीजिए। आज एनडीए की बैठक है, हम अपना पत्र भी समर्थन का आज सौंप रहे हैं जिसमें मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाया जाए। उसके बाद जब सरकार के गठन होंगे तब फिर विस्तार से चर्चा करेंगे।
मतलब आज जब एनडीए की बैठक होगी तो आप अब लोग अपना समर्थन का पत्र भी सौंप देंगे?
आज नीतीश जी बैठक में जाएंगे और समर्थन का पत्र भी सौंपेंगे।
यानी साफ तौर पर केसी त्यागी का यही कहना है कि आज जब Nitish Kumar एनडीए की बैठक में जाएंगे तो वहां समर्थन वाला पत्र भी सौंपेंगे और एनडीए की सरकार के साथ में है Nitish Kumar और कहीं जाने का कोई सवाल ही नहीं उठता, ये कहना है केसी त्यागी जी का। सहयोगी कैमरा पर्सन प्रवीण दीक्षित के साथ अंकित गुप्ता, एबीपी न्यूज, दिल्ली।